स्वर्गवासी श्रीमती अलका हेमंत पाटिल इनके स्मृति प्रीत्यर्थ। अंध अपंगों को नई नई ऊंचाइयां प्राप्त करने के लिए प्रेरित करने वाली लेखमाला। Blind Service Department, National Association for the Blind, India के ग्रामीण अपंग सशक्तिकरण कार्य के लिए समर्पित। विश्व इतिहास पर नई रोशनी डालने वाली प्रेरणा Abhidha Dhumatkar. जिज्ञासा यह एक ऐसी संकल्पना है जिसका कोई अंत नहीं हो सकता। इसी मानव की जिज्ञासा वृत्ति पर ही आज का आधुनिक युग अपनी आधुनिकता के सहारे ही सूचना प्रौद्योगिकी में अनेकों विध खोज कर औद्योगिक विकास के सहारे तकनीकी तरह से अपना जीवन यापन कर विकसित हो रहा है। विविध क्षेत्रों में वह आज भी अनेक संशोधन कर नई नई ऊंचाइयां स्थापित करने में मगन है और उन संशोधनों का परिणाम हासिल करने के लिए अपनी पूर्ण क्षमता तन मन धन से अर्पित कर दिन रात मेहनत कर रहा है। मानवों के इस प्रयत्नों को भी कोई सीमा नहीं है और होगी। विशेषज्ञ कहते हैं कि मानव प्राणी जो शिक्षा अपने जीवन में ग्रहण करता है, उसमें से 80% ज्ञान वह अपनी आंखों से देख हासिल करता है, इसलिए दृष्टिबाधित व्यक्ति उसकी आंखों में दृष्टि न होने से यह 80% ज्ञान अपने आप से नहीं ग्रहण कर पाता। अगर उसे उसके बारे में सही सही जानकारी कोई दे तो ही वह जानकारी हासिल कर पाएगा। दृष्टिबाधित व्यक्ति को यह जानकारी देने के लिए बोलकर बताना चाहिए। उन्होंने अपनी जिज्ञासा के बल पर जो कोई प्रश्न पूछे जाते हैं, उनका विस्तारित रूप में बोलकर सही जानकारी देकर पूर्णतः समाधान होने तक की जानकारी देने वाला चाहिए। तभी वह उसे ग्रहण कर अपना ज्ञान वृद्धिंगत कर सकता है। हम आम लोग यह कभी सोच ही नहीं सकते कि इतिहास विषय में भी पुरानी इतिहास के खोजबीन के अलावा सही संशोधन हो सकता है। दुनिया के इतिहास को अगर पूर्णतः जानना, समझना और अध्ययन करना है, तो दुनिया की सभी भाषाओं का ज्ञान अर्जित कर ही उसे पूर्णतः समझकर तथा अध्ययन द्वारा सही निष्कर्ष निकालकर ही पूर्ण रूप में आकलन हो सकता है। जिज्ञासा वृत्ति के बल पर एक दृष्टिबाधित व्यक्तिमत्व किस तरह दुनिया में अपनी रोशनी बिखेर कर उसे चकाचौंध कर रहा है, यह हमें डॉ Abhidha Dhumatkar जी के बारे में परिचित होकर ही पता चलेगा। महाराष्ट्र मुंबई के बोरीवली नामक उपनगर में एक मध्यम वर्गीय सरकारी नौकरी करने वाले परिवार में अभिधा का जन्म हुआ। जन्म से ही उसे दृष्टिबाधिता हो सकती है, यह उनकी मां के निरीक्षण में आया, इसलिए उनकी आंखों की जांच करवाई गई और वह दृष्टिबाधित है ऐसा प्रमाणित हो गया। बचपन से ही अभिधा की जिज्ञासा की वृत्ति प्रखर है ऐसा महसूस होने लगा। वह कई सारे प्रश्न पूछती ही रहती थी।
जब अभिधा को मालूम हुआ कि दूसरे उससे समवयस्क उम्र के बच्चे लिखकर पढ़ सकते हैं तो वह भी लिखने के लिए जिद करने लगी। अक्षरें लिखने के लिए उन्हें लिखावट के आकारों का ज्ञान भी होना चाहिए, इस पर पर्याय माँ ने ढूंढ ही लिया। वह चकला और बेलन का देवनागरी लिपि में अक्षरों का आकार बनाकर और स्पर्श द्वारा समझाकर सिखाने में सफल हो गई। अभिधा हमेशा अपनी लिखावट आम लोगों जैसी और सुंदर भी हो, इसलिए जी जान से मेहनत करती रही। जब वह शिक्षा प्राप्त करने के योग्य उम्र की हो गई तब उनके माता-पिता ने उनका नाम स्कूल में डालने के लिए बहुत कोशिशें की। सब स्कूल दृष्टिबाधित लड़की को अपने स्कूल में दाखिला देने से मना कर रहे थे। आखिर सुविद्या शिक्षण प्रसारक मंडल के एक स्कूल में अभिधा का नाम दाखिल करवाया गया। बचपन में ही अभिधा के सर से उनकी पिता का साया उठ गया। तब माँ ने ही उसे संभाला। आगे चलकर वह कुटुंब पार्ले उपनगर में स्थानांतरित हो गया। वहां अभिधा को प्रार्थना समाज स्कूल में दाखिला मिल गया। अभिधा बहुत ही बुद्धिमान थी। एक बार सुने हुए बोल वह अपनी स्मरण शक्ति द्वारा हमेशा के लिए याद रख लेती थी। शुरू में उसकी माँ उन दोनों बहनों को उनकी पढ़ाई पढ़कर ही बताती थी, लेकिन आगे चलकर उन्होंने टेप रिकॉर्डर खरीदकर उसे रिकॉर्ड करना शुरू किया। जब नौकरी और घर गृहस्थी चलाते हुए उसकी माँ को अभिधा की और समिधा, उसकी दृष्टिबाधित छोटी बहन, पढ़ाई करवाने के लिए पूरा समय नहीं मिल पा रहा था, तब श्रीमती नलिनी कर्वे नामक उसके स्कूल में शिक्षिका के पद पर नई नियुक्त हुई। समाज सेवी महिला उसकी मदद के लिए स्वयं सेवा भाव से आगे आ गई। वह अभिधा और समिधा की बुद्धिमत्ता से भी प्रभावित हो गई थी, इसलिए उन्होंने उसे बहुत मदद की। आगे चलकर श्रीमती शलिनी तेंदुलकर नामक बालकाश्रम बांद्रा में समाज सेविका के काम में योगदान देने वाली महिला ने भी उन दोनों बहनों को उल्लेखनीय तरीके से मदद की। अभिधा शालांत परीक्षा बहुत अच्छे गुण लेकर उत्तीर्ण हुई। गणित विषय में तो उन्होंने एक सौ परसेंट गुण प्राप्त किए थे। उसने अपना नाम पदवीधर होने के लिए पार्ले कॉलेज में दर्ज कर लिया। जब वह दूसरे वर्ष की पढ़ाई कर रही थी तब उनके श्री फ्रेडरिक सिक्वेरा नामक जागतिक इतिहास सिखाने वाले शिक्षक उसे इतिहास विषय की ओर आकृष्ट करने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर रहे थे। वे विद्यार्थियों को हमेशा बताते थे कि इतिहास यह सिर्फ याद रखकर प्रश्नों के उत्तर लिखने के लिए ही नहीं है।
अगर हमें इतिहास को सही ढंग से समझकर मानवीय जीवन की उत्क्रांति का इतिहास समझना है तो हमें वह घटनाएँ घटित होने वाली मानवीय संस्कृति को भी पूरी तरह से समझना जरूरी है। उस वर्ष अभिधा की भाषाओं का ज्ञान अच्छा खासा समृद्ध था, लेकिन इतिहास के बारे में उसे विशेष रुचि निर्माण हो गई। इसी रुचि को आगे बढ़ाते हुए अपना भविष्य का कैरियर निर्माण करने के लिए अभिधा ने अपने आप को समर्पित कर दिया। उन्होंने सन 1988 में अपनी उच्च माध्यमिक शालांत परीक्षा उत्तीर्ण कर कला शाखा में प्रवेश कर इतिहास विषय में पदवी प्राप्त कर ली। उसी विषय को लेकर उसने पदवी उपरांत पदविका परीक्षा भी उत्तीर्ण कर शिक्षक बनने के लिए जरूरी बी डॉट एड की पदविका पाने में सफल हो गई। अब उनकी उच्चाकांक्षा प्राध्यापक बनने की थी, इसलिए उन्होंने नेट सेट की परीक्षा भी पास कर इतिहास विषय के साथ एम डॉट फिल की पदविका भी हासिल कर ली। अब अभिधा इतिहास विषय लेकर पीएचडी की उपाधि हासिल करना चाहती थी, लेकिन उसे रीडर मिलने में कठिनाइयां आ रही थी। तब उनके गाइड श्रीमती डॉ मरियम डोसल और प्राध्यापक जे वी डॉट नाइक ने उनकी मदद कर अभिधा का सपना पूर्ण कर दिया। पढ़ाई के दौरान भी वह अर्थार्जन करने के लिए उत्सुक थी, तो उसने फ्रेंच भाषा सीखकर उसमें मास्टरी हासिल कर ली और वह मुंबई के मशहूर चाटे क्लासेस द्वारा फ्रेंच सिखाने की शिक्षिका बन उभर आई। अब उसे दूसरे देशों की भाषा और बोली सीखने में भी रुचि उत्पन्न हो गई। वह इस उद्देश्य में प्रयासरत हो गई। उसे पहले ही मराठी, हिंदी, अंग्रेजी, कोंकणी और फ्रेंच भाषा का ज्ञान हो गया था। उसने विश्व इतिहास को सही ढंग से आंक कर जानने के लिए और उस पर अपने संशोधन कार्य आगे बढ़ाते रहने के लिए अनेकोंविध भाषाएं जानने का प्रण कर लिया और वह पाली, संस्कृत, अंग्रेजी, Sindhi, Bengali, Urdu, Italian, Persian, German, French, Arabic, African और कोरियन भाषाएं सीख कर बोलने में प्रवीण हो गई। इसके लिए उन्होंने कई पदविकाएं भी उत्तीर्ण कर ली। सन 2010 में उसे साठे कॉलेज, विले पार्ले, मुंबई में प्राध्यापक पद पर नियुक्ति मिल गई। उनकी प्रवीणता को ध्यान में रख उसी कॉलेज में उसे इतिहास विभाग के प्रमुख पद की जिम्मेदारी सौंप दी। अपनी जिम्मेदारियां निभाते हुए उन्होंने इंग्लैंड के लंदन में चार्ल्स वॉलर इंडिया ट्रस्ट द्वारा इंडिया ऑफिस रिकॉर्ड्स अभ्यासने के लिए फेलोशिप प्राप्त करने वाली वह भारत की पहली महिला प्रतिनिधि चुनी गई थी।
वह श्रीलंका और ग्लासगो, अमेरिका में आयोजित सम्मेलनों में सहभागी बनने के लिए आमंत्रित कर ली गई। उनके लिखे हुए चौदह research paper Economic and Political Weekly, Indian Journal History of Science, Indian Congress History Proceeding, Institute of Historical Research जैसे नामी गिरामी मसिकों में प्रकाशित कर सम्मेलनों के पटल पर रखे गए हैं। अभिधा जी ने अपने कार्य को आगे बढ़ाने के लिए कानून विषय को भी सीखना जरूरी है, यह समझकर सन 2022 में एलएलबी कर पदवी भी प्राप्त कर ली। अभिधा जी को आज तक कई मौकों पर सम्मानित कर उन्हें प्रतिष्ठित अवार्डों से गौरवान्वित किया गया है। उनमें से कुछ मुख्य नीचे दिए गए हैं। एक, National Association for the Blind, India प्रतिष्ठित नीलम कांगा अवार्ड 2023। दो, अंधजन मंड मुंबई बीपीए प्रतिष्ठित doctor Rajendra T Vyas award 2022। तीन, best faculty award from INSO awards in 15 मई 2022। इनके साथ साथ उन्हें नेत्रदीप प्रतिष्ठान मुंबई द्वारा भी अंतर्राष्ट्रीय महिला दिन मनाने के उपलक्ष्य में आयोजित कार्यक्रम में आमंत्रित कर गौरवान्वित किया गया। आम्ही गोयंकर इंस्टीट्यूट द्वारा भी उन्हें शिक्षक दिन मनाने के उपलक्ष्य में आयोजित कार्यक्रम में आमंत्रित कर गौरवान्वित किया गया। आम्ही पार्लेकर नामक प्रसारित मासिक में श्रीमती संध्या ओक द्वारा डॉ अभिधा की उपलब्धियों पर लिखा गया लेख प्रकाशित किया हुआ है। अभिधा जी अपने विद्यार्थियों को इतिहास विषय में आकृष्ट करने हेतु और अधिक से अधिक भाषाओं का ज्ञान प्राप्त करने हेतु विशेष वर्ग आयोजित कर प्रेरित कर रही है। उनके इस प्रयास ने उन्हें सफलता प्राप्त हो रही है। यह कार्य वह अपने जीवन भर अविरत रूप में चलाने वाली है। वह सरकार के Maharashtra board of technical education की मान्यता प्राप्त कर विविध विषयों पर तथा विविध भाषाएं सीखने के लिए खास पदविकाएं प्राप्त करने के लिए खास प्रशिक्षण पाठ्यक्रमों को मान्यता मिलाने के लिए प्रयास कर रही है, ताकि इससे विद्यार्थी आकर्षित होकर और पदविकाएं प्राप्त कर इन विषयों में संशोधन कार्य में अपने आप को समर्पित कर सके। अभिधा जी की इन प्रयासों से और उन्हीं की प्रेरणा से हम आशान्वित हैं कि भविष्य काल में हमारे देश में बहुत सारे संशोधक बन विश्व इतिहास की कई सारी अनसुलझी गुत्थियां आसानी से सुलझा कर हमें विकास के पथ पर जरूर अग्रसर कर देंगे। अभिधा जी की मेहनत, लगन, क्षमता और अभूतपूर्व बुद्धिमत्ता जरूर कोई नए गुल खिलाएगी। हम भविष्य काल में विश्व इतिहास पर नई रोशनी डालने वाली प्रेरणा के रूप में उन्हें स्वीकार कर जगत मान्यता प्राप्त होते हुए जरूर देखेंगे। हेमंत ज पाटिल, मानद सचिव, National Association for the Blind, India.